Hi twelfthies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूं कि partnership fundamental चैप्टर को हम कैसे स्टार्ट करें और कैसे ख़त्म करें। क्योंकि अगर हम सेल्फ स्टडी करते हैं, घर में बैठ के पढ़ रहे हैं, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने अभी ट्यूशन नहीं लगाई है और वो घर पे से स्टार्ट करना चाहते हैं, तो वो किस तरीके से कौन से टॉपिक को पहले कर सकते हैं, क्योंकि बुक में थोड़ा कंफ्यूजिंग हो जाता है, क्योंकि स्टार्टिंग में भी कई डिफिकल्ट क्वेश्चन टॉपिक के हिसाब से वो दे देते हैं, बट वो हमारे फिर ऊपर से जा रहे होते हैं और समझ नहीं आता। तो अभी मैं वही बात करूंगी कि कैसे आप इस चैप्टर को स्टार्ट करोगे, कौन सा टॉपिक आपको अपनी बुक से उठाना है और पढ़ना है। कोई सा भी ऑथर हो सकता है आपकी बुक का, लेकिन आपको कैसे इसे कंप्लीट करना है और कितने टोटल टॉपिक हैं जो आपको इस चैप्टर में करने हैं। तो सबसे पहले गाइस देखो, मीनिंग एंड कंसेप्ट वो तो हमें हमेशा आना चाहिए जिस भी चैप्टर को हम स्टार्ट करते हैं। सो पार्टनरशिप का क्या मतलब है, कैसे स्टार्ट की जाती है, वो सब चीज़ें आपको फर्स्ट या सेकंड पेज अपनी बुक में मिल जाएगा, राइट। अगर नहीं मिलता तो आप इसके ऊपर मेरी न्यू सेशन के हिसाब से जो वीडियो बनाई है उसमें भी देख सकते हो। सो, वहाँ से आपने अपना मीनिंग एंड कंसेप्ट दूर कर लेना है, मतलब दूर नहीं करना, समझ लेना है। फिर आपको टॉपिक उठाना है अपनी बुक का, profit and loss appropriation account. आखिर ये क्या होता है? देखो ये गाइस अकाउंट होता है जो पार्टनरशिप में ही बनाया जाता है। Profit and loss appropriation, appropriation का मतलब होता है एप्रोप्रिएट करना, बांटना। तो प्रॉफिट एंड लॉस को हम बांटते हैं अपने एग्रीमेंट के अकॉर्डिंग। जैसे अगर हमारी पार्टनरशिप पर हमने डिसाइड किया कि हम तीन partners one third one third profit share करेंगे, यानी कि इक्वल तीन पार्टनर्स, तो ये हमारा एग्रीमेंट है। हम अपना ये भी रेशो रख सकते थे कि मैं फाइव परसेंट, मैं फिफ्टी परसेंट लूँगी, वो ट्वेंटी फाइव लेगा, वो ट्वेंटी फाइव लेगा, तो ये हमारा एग्रीमेंट हो सकता है और उस हिसाब से हम अपने प्रॉफिट को बांटते हैं। तो ये appropriation account profit and loss को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए बनाया जाता है अकॉर्डिंग टू जो भी पार्टनरशिप का एग्रीमेंट है। ये अकाउंट कब बनता है गाइस? जब आपका प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बन जाता है ना, आपने 11th में पढ़ा था ना trading and profit and loss account, वही उसमें से जो प्रॉफिट निकल के आता है वो यहाँ पे जाता है। तो by profit and loss account से जो प्रॉफिट आता है वो यहाँ पे आता है। और अगर लॉस हो रहा होगा तो भाई लॉस तो हमेशा डेबिट साइड आता है, तो अगर लॉस है तो वो इस तरफ आएगा, प्रॉफिट है तो वो इस, इस तरफ आता है। अब इसको हम अकॉर्डिंग टू आर डीड बांटते हैं। तो पार्टनर्स को यहाँ पर क्या क्या चीज़ें मिलती हैं? पार्टनर्स को यहाँ पे इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिलता है, आपकी डीड में सैलरी का प्रोविजन हो सकता है, कमीशन का हो सकता है, और या फिर रिजर्व हो सकता है। रिजर्व क्या होता है गाइस कि आपने पार्टनरशिप में डिसाइड किया कि अगर हमारा प्रॉफिट बचता है तो हम हर साल ट्वेंटी परसेंट तो अपने प्रॉफिट का सेव करेंगे, यानी कि इतना अमाउंट बांटने के बाद हम ट्वेंटी परसेंट सेव करेंगे, ये आपका एग्रीमेंट हो सकता है, तो वो भी अमाउंट यहाँ पे आता है, ठीक है। और यहाँ पर हमारी डीड के अकॉर्डिंग हो सकता है इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग।
ठीक है, जो पार्टनर पैसा विड्रॉ करके ले जाते हैं पार्टनरशिप पे, उस पर इंटरेस्ट चार्ज करना। ठीक है, तो अभी मैं अगर आपको बोलूं इस अकाउंट में सिर्फ पांच चीजें आती हैं। कितनी आती हैं? सिर्फ पांच चीजें। देखो, सबसे पहला प्रॉफिट एंड लॉस तो आपको ट्रांसफर करना ही है, उसके बेस पर ही हम अप्रोप्रिएट करेंगे ना। अगर प्रॉफिट या लॉस हो ही नहीं रहा तो बांटेंगे क्या? तो आपको ये तो आना ही आना है, इनमें से कोई एक चीज़ आएगी, या तो प्रॉफिट होगा या फिर लॉस होगी, लॉस होगा। ठीक है, अब सिर्फ पांच चीज़ें आपको टिप्स पे याद होनी चाहिए। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पार्टनर्स को मिलता है, सैलरी पार्टनर्स को मिलती है, कमीशन पार्टनर को मिलता है और रिजर्व हम पैसा जोड़ते हैं। चार चीज़ें ये हो गई और पांचवी हो गई इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग। सिर्फ ये पांच चीज़ें ही इसमें आती है, कोई एक्स्ट्रा चीज़ आपको नहीं डालनी है, सिर्फ यही चीज़ें आएंगी। इसके बाद जो प्रॉफिट बचता है वो प्रॉफिट पार्टनर्स में बढ़ जाता है, तो टू प्रॉफिट ट्रांसफ़र टू जितने भी पार्टनर्स होंगे ए और बी, और उसके बाद ये अकाउंट क्लोज हो जाता है। यानी कि आप यहाँ का टोटल करके उसमें से ये चीज़ें लेस करोगे, ये चीज़ें लेस करोगे और बाकी का प्रॉफिट बच जाएगा। बट अगर ऐसा हो कि भाई ये चीज ये साइड कम आ रही है तो लॉस भी पार्टनर्स को ही डिस्ट्रीब्यूट होगा, तो लॉस इस तरफ आएगा, प्रॉफिट इस तरफ आता है। ठीक है, ये तो बात हुई हमारे profit and loss appropriation account की। अब आपको इस चैप्टर में ये अकाउंट बनाना सीखना है। इसके लिए आपको इस चैप्टर में कैलकुलेशन जो सिखाई गई है गाइस, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कैसे कैलकुलेट करते हैं, ठीक है, एक टॉपिक ये पढ़ना है। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग कैसे कैलकुलेट करते हैं, ये टॉपिक पढ़ना है। तो फर्स्ट सेकंड टॉपिक आपको ये पढ़ना पड़ेगा। सैलरी कमीशन कैसे कैलकुलेट करते हैं, ये भी टॉपिक आपको पढ़ना पड़ेगा। तो इनके ऊपर अलग से टॉपिक आपको गिवन है, इस पर तो ड्राइंग पर तो खासकर केसेस हैं, तो आपको ये पढ़ने हैं। ठीक है, तो ये तीन टॉपिक आपको अप्रोप्रिएशन का ये जस्ट समझा फॉर्मेट, उसके बाद ये तीन टॉपिक पढ़ लिए। कैलकुलेशन सीखी, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कैसे कैलकुलेट करते हैं, ड्राइंग कैसे कैलकुलेट करते हैं, सब पर वीडियोस अवेलेबल हैं गाइस, बट आपको बुक में से भी आप समझ सकते हो सैलरी कमीशन कैसे कैलकुलेट करते हैं। उसके बाद आपको जो नेक्स्ट टॉपिक उठाना है वो है पार्टनर का कैपिटल अकाउंट बनाना, ये आप उठाओगे, इसे समझोगे। उसके बाद इसमें दो छोटे छोटे एक्स्ट्रा टॉपिक दे रखे हैं, चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट, यानी कि कुछ ऐसी चीज़ें जो हमें प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में दिखानी होती है, जैसे रेंट देना, तो रेंट अगर आपको गिवन है तो ये एडजस्टमेंट्स जो हैं कि चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट एक अलग से टॉपिक है जो आपको पढ़ना है। Appropriation are more than profit, ये भी एक टॉपिक है, ये आपको पढ़ना है। ठीक है, तो आपको ये सिंक्रोनाइज वे में पढ़ते हुए जाना है ताकि आपको चीज़ें समझ आए। लेकिन अगर आप स्टार्टिंग के बाद सीधा यहाँ आ जाओगे नहीं समझ आएगा, तो आपको स्टार्टिंग के बाद इस स्टेप पर आना है, इसके बाद इन इनके कंटेंट को पढ़ना है, उसके बाद कैपिटल अकाउंट को, उसके बाद इसे, देन लास्ट के दो टॉपिक बचते हैं इसमें, पास्ट एडजस्टमेंट जो कि इम्पॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से एंड गारंटी ऑफ प्रॉफिट, ये भी हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट माना जाता है। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग भी, उस पर भी क्वेश्चन आता है। तो ये टोटल सिर्फ इतने ही टॉपिक हैं, तो ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होना इस चैप्टर को लेके। टॉपिक बुक में दे रखे हैं, बस आपको एक सीरियल वाइज इन्हें पढ़ना है ताकि आपके कंसेप्ट क्लियर रहे और इस तरीके से आप अपने पार्टनरशिप फर्म के चैप्टर को कंप्लीट कर सकते हो। हर एक टॉपिक पर गाइस मेरी पूरी वीडियो है, प्लेलिस्ट बनी हुई है इस चैप्टर की, उसमें सारी वीडियोस है। अगर कोई टॉपिक कहीं पर भी अटकते हो आप वो वीडियो खोल के देख सकते हो। फिर भी नहीं समझ आता आप इंस्टाग्राम पर मुझे मैसेज कर सकते हो या फिर youtube पर कमेंट कर सकते हो। बाकी अगर कोई और आपका डाउट है तो वो भी आप मुझसे youtube पर या फिर इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो। Thank you.